तो हेई यू अपनी यात्रा थम्रें टाइल देके तो आप समझ गए होंगे होने वाली है काशी महाकाल सुपरफास्ट एक्सप्रिस में जो की कनेक्ट करती है मध्यपदेश की लाजय सिटी इंदौर को महाकाल की नगरी उजयन होते हुए तो आज की इसी में अपनी यात्रा होने वाली है इंदौर रेलवे स्टेशन से वांट सी जंक्शन की बीच में तो इस आज की करते हैं बाकि सारी बाते सफर के दौरान करते हैं यह रहा इंदौर रेलवे स्टेशन और सामने है देखे प्लैट्फर नमबर फॉर अगर आप आ रहे न तो आपको न अगर फॉर्स ट्रैवल कर रहें आशे तो आपको प्लैट्फर्म से कुछ इदर है कुछ उदर है पहले न इन दौर रेलवे स्टेशन में ब्रोड गेज और मीटर ट्रेंड चला करती थी तो जो मीटर के स्ट्शन हुआ करता था था अब उसे भी ब्रोड गेज में करन वर्ट किया जा चुका है अगर आप यहां पर ट्रैवल कर रहे हैं तो भाई इन सब चीजे को ख्याल रखिए और आप प्लैट्फर नबर पांस पर बैठे हुए दूसरे साइड और आप ट्रें चार पर निकल गई आप धूर ही नहीं पाए तो भाई स्टेशन पर थोड़ा से पहले आजाना अगर आप यहां से फॉर्स टैम कर रहे हैं तो दिखे तो यह है प्लैट्फर नबर वन प्लैट्फर नबर दो तीन चार की तरफ जाने कलिए आपको इस फूट ओवर ब्रेस कर यूज करना होगा इस से आप सामने देखे चलते चलते हैं मैं बिल्कुल प्लैट्फर नबर वन के एंड की तरफ आचुका हूँ यहां पे छोटा सा कॉरिड़ बनाए गया है जैसे प्लैट्फर नबर पांच च्छे की तरफ जा सकते हैं चलिए तब आगे चलते हैं आप सभी को यहीं सब्सक्राइब कर देखिए आपके ट्रेंट यहीं सब्सक्राइब कर जाएंगे और दूसरा यह है कि आपको चलना खूब पड़ेगा अब मैं तो क्या है मुझे ताप सब के लिए वीडियो बनानी है तो हार एक्सपक्त दिखानी है और उसका पूरा कम्प्लीट डिटेल रिव्यू देना है तो इसलिए मैं जान मुझके प्लेटफन नबर फोर की तरफ गया और ताकि मैं आपको दिखास को कि अगर आप फ्लोर या वन की तरफ आ जाते हैं तो कैसे फाइब और शिक्स की तरफ यहां आच चुके हैं प्लेटफन नबर पर खुलने वाली है यह थोड़ा से इशू रहता है क्योंकि ट्रेन ना इंदॉर जंक्शन सुबर नौबस के पंदर मेट पर आती है प्लेटफन डिपार्चर होता है इंदॉर जंक्शन से और ट्रेन निकल जाती है सुबर 10 बस के पंदर मेट पर बनाज के तरफ वापिस तो यार एक घंटे का इसके बास ट्राइम रहता है इसी में स्ट्रेन की क्लीनेस वगरा बैड रोल वगरा सब खिक ठाक करने होते हैं तो अगर थोड़ा सा भी डिलेई आती है न इंदॉर जिक्शन पर तो इसका यहां से डिपार्चर होना तैर रहता है काशी महाकाल का इन इस ट्रेंड में अज़े अश्टी महाकाल हम सपरेखेश हो चुकी यहां रहा अच्छे से पैसे पूरी तरे यह नहीं होगते और क्यों से डिपार्चर हो चुका है सुबह 11 बच के दस मिनट पर हमारा डिपार्चर हो चुका है इन दौ जिक्षे रिल्वे स्टेशन से और एक्चली पता है आज क्या हुआ था मतलब ट्रेन के ना आतो गई थी काफे पहले तो इसकी क्लीनिस वगरा हो रही थी तो जैसे इसके गेट खुलते साथी दो मिनट के पैनिक करके और यह चीज़ गलते हैं थोड़ा कॉंड़ेशन तो मैं टेन करके रख सकते थे लेकिन उसके बाद फिर चैन पूलिंग हुई और फिर सारे पैसेंजर्स बोल्ड हुए और उसके बाद वापस यहां से डिपार्चर हो चुका है कि चलते हैं सीधा अपने फोच के अंदर और सबसे पर दिखिया आपको यहां पर स्लाइडिंग दोर्स मिल जाएंगे कि योग नगरी दिशिकेश लक्ष्मिभाई नगर इंदॉर एक्स्प्रेस लक्ष्मिभाई नगर रेल्वेस स्टेशन को ना एज़ा मेजर सेटलाइड रेल्वेस स्टेशन के तौर पर डेवलप किया जा रहा है ताकि इंदॉर जिक्ष्मिभाई स्टेशन का लोड है वो काफी हद तक कम किया जा सके है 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 अगर फतेहावाद चंदरवाद गंज जंक्ष्मिभाई स्टेशन को स्किप कर रहे हैं जो कि एक जंक्ष्मिभाई स्टेशन में यहां से एक लाइन के तरफ अगे जैन की तरफ और उचैन से इंदार के भी आप दोघ्य लू नई सब्सक्राइब जाने के लिए दो हैं एक जाता है वाया दिवास होते हैं और दूसर जाता है वाया फतेह का बाद होते हुए कि रत्लाम डॉक्टर अम्बेट का नगर दिया मियूँ कि आप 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 सामने वो लाइन चली गई है रत्लाम की तरफ हो इसरफ हम नीकल चुके हैं और जैन के तरफ कि यहां देखर बाद बाइपास लाइन तक कि रेनों को अ फटत्या पर दकश्ण पे रिवर्सल गना हो जो त्रेनर रत्लाम से आरी हो और जैन की तरफ जाना हो जैन झुछ युछ ि juven युछ खुछ प्रीर हुड़ वी खुछ पिपपख़्या। चालब तेह से पालब तेह कि कहला है महाकाल के नगरी उज्जेन से आप सभी फ्लो व्लॉक्स के दर्शुकों का मैं हादिक स्वागत करता हूँ इस वक्त हम अपने जर्नी के सबसे फॉर्स्ट हॉल्ट मध्य बदेश के उज्जेन के उज्जेन जंक्शन रेलवे स्टेशन अब बहुत चुके हैं तो कि उज्जेन के सबसे मेजर ट्रांसपोर्ड हब है उज्जेन जंक्शन पे काशी महाकाल एक्सप्रेस की अर्राइवल टाइमिंग है सूबह 11 के 15 मिर्ट और यहां पे इस ट्रेंच का 10 मिर्ट का हॉल्ट है क्यूंकि यह बनारव को उज्जेन से connect करते हुए सीधा कि देरी से हम आये हैं उज्जाय जगुशन रेलवे स्टेशन में प्लैटफन नबर वन पर हमारा अर्राइवल हुआ है उज्जाय सबसे आदा प्रसिद्ध है अपने महा कालेश्वर जोतिल लिंग के लिए जो कि हमारे शिख जी के 12 जोतिल लिंगों में से एक जोतिल लिंग लेकिन आज कल इंस्टाग्राम फेस्बूक चीजों का जमाना है तो यहां पर तकरीबन ट्रें, 148 के गरीब ट्रेंव लेती है और यहां से अरिजिए होती है अगर आप देवास के रास्ते जाएंगे तो यह कुश्य करते है अब क्यूंकि आदेखिए तो आप यहां पर उतार रहे हैं तो आप बाएदिक्षा जा सकते हैं 10 या 20 रुपए देखें और यहां से जस्ट बहा निकलते साथ आपको बस्टेंट मिल जा सकते हैं जैन से आपको मतलब आल ओवर इंडिया के लिए ट्रेने मिल जाएगी मतलब यहां से कनेक्टिविटी का इंपॉर्टिंट और इतनी पवित्रे शहर है उज्जैन शहर शिप्रा नदी के किनारे स्थित है और यहां पे ना हर कुछ सालों में कुम मेला का भी आयोजन होता है क्योंकि हमारी ट्रेन लेट थी ना तो मात्र बस पांस मिनिट का होल्टेन के बाद हमारे आसे प्रस्था हो चुका है इस्टेशन पर आपको ना हर तरह के फैसेलिटेस में जाएगे यहां पर वेटिंग रूम है रिटारिंग रूम है दोर मैटरी है अब जैन जैन क्यों से निकलने के बाद आप हमारी ट्रेन नॉन्स्ट्रप वन सैमेटी फाइट के डिस्टेंस कवर करेंगे और सीधा जाके रुकेगे मद्यपरदेश की कैपिटल भूपाल के संथ हीरा दामनगर रेल्वे स्टेशन पर और यहां मारी ट्रेन चली थी कि यहां पर देखिए चैन पूलिंग हो गई है और यार इस ट्रेंट के साथ यह दूसरी बार है जो चैन पूलिंग हुई मेरे खाल से लोगों ने यहां पर यही सोचा हो कि यहां पर दस मेंट रुके होगी और शायद कोई बाहर या इदर उदर चला गया होगा यार टून अachen रज्ड़िय religion और 2 यूँ यहां पूलिंग रूलिंग है इं मतर्शों के पूरिज कि शोचिए जबांदों में रिधाती है। एं मतर्म का ज़िए जगती है। जब मतर्शों करें यसलिख ड़्ड़कों काशिवागाल एक्सप्रेस में ना पेंटर कार की फैसिल्टी भी अवेलिबल है पेंटर कार से मैंने लंच और कर लिया है तो अभी हमारे लंच आ चुका है तो फटर वर्म आपको दिखा देता हूं कि लंच में आज हमें क्या दिया गया है सो यहां इसे अंबॉक्स कर लेते हैं पहले और दिखे राइस दे गई है मैंगो पिकल है इधर पनीर की सब्जी है साथ में सैलेड है एक दो यह दाल है इधर आलू की सब्जी है दो या तीन पराठे है इसके इनदर है तो देखे कॉंट्टिटी तो इसकी काफी कम है रोटी और पनीर की सब्सीपों टेस्ट करते हैं, तो यह बाई प्राथे हैं— वो बस ऊके objects चाहे है बंगे की सब्चीप में कशने सब्साहे हैं— ना तो मेटाह दिख रहा है ना तो पनीर दिख रही है बस एक दो छोटे मोटे ही देखें ऐसे छोटे से पनीर के पीसिस हैं ना मात्र आलू के सबजी को टेस्ट खलता है आलू के सबजी सबसे सही है अभी तक खला दो दाल पूरी ठंडी है और चावल भी ऐसे लग रहे हैं उसके बना दिये गया है ना तो ठीक साइस के हैं मतलब बिल्कुल तो देखें जो थाली है ना में इस च्रेंड में 150 रुपीस की बढ़ी है तो तो टोली वर्थलेस है थाली अगर आपको भूक लग रही है तो आप भू करूंगा कि इस च्रेंग के थाली ना ही पर्जेस करें तो बहतर है तो मैं अपना लंच ही फिनिश करना था तब तक ना हम भूपाल संथ हिर्जार आम रेलवे स्टेशन पहुच चुके हैं जो कि ना भूपाल सिटी को सर्फ करता है और इससे पता है इसले डेवलक किया जा पड़ें कि पहले जिन ट्रेनों को जाना होता था और जो आती थी आके विदीशा बीना की तरफ से तो नहीं भूपाल जंक्षन जाना होता था फिर वहां से रिवर्सल लेके इस रूट पर आना हुआ करता था तो लेकिन अब पिछले कुछ सालों से सारी ट्रेने आती है औ आप देख सकते हैं सेशन में काफी डेवल्मेंट बगारा हो रही है नहीं नहीं यहां पर एमिर्टेस बगारा बनाए जा रहे हैं ताकि आगे चलके पैसेंजर्स को और सहुलियत मिल सके काशी महाकाल एक्सपर की यहां पर अर्राइवल टाइमिंग है दो पहर में दो बच इसके 10-5 मिल कशने यहां पर होल्ट है अपने थारी समय से 35 मिल की देवी पर हम यहां पर आये हैं पस पांचमेट हमारी ट्रेंद यहां पर रुकि और यहां से हमारा रस्थान हो चुका है कि हमारी ट्रेंट 235 किमेटर के डिस्टेंस कवर कर चुकी है और जो यह ट्रेंट इंदाउर जंशन ब्रेंट 25 मिट की देरी से निकले थी वह संथ हिर्दाराम रेलवे स्टेशन तक आते आते से 35 मिट का डिले रह चुका है और मेरे खाल से बीना पहुस्ते-पहुस्ते ना हम कि कर जो सेक्षिन अना जासी तक वो वह वन थर्टी क्लिमेटर के स्पीट के कैपेवल है अ कि कि का बैक्षूशन दो बляवा के दच वुट confess कर दो कर दो कर दो नचल कर दो तो शाम के पांच बज़रें इसक्ट हम पहुंच चुके हैं मध्य पदेश के बीना के बीना जंक्शन रिल्वे स्टेशन परेंगे आपशने के शाम को चार बस के अठारे मिनट और यहां पर हमारी तरन का दो मिनट का हॉल्ट है मत्यप्रदेश के ना सबसे उभरते हुए शहर है बीना शहर और यह बीना इत्वा के नाम से ब्रादी आती है अपने ना गेहूं के लिए और यहां की रिजन की गेहूं की ना डिमांड इंटरनेशनली भी काफी ज्यादा है भरो तुमान रिफाइंड सेंटर निल्डिया की इकलौती पेट्रोलियम रिफाइंडरी वह भी बीना में ही सिच्टेटेट है बीना जंक्षन का स्टेशन कोड है बी आई एन ए अल्मोस्ट 175 प्लस ट्रेंस यहां पर आके हॉल्ट लेदी है और कई साइट यहां से ओरिजनेट भी होती है इना एक इना जंक्षन की तरफ और चौथी लाइन जिसके पर से हम आ रहे हैं यानि आती है भुपाल की तरफ से कि अ कि यहां कटने वाली लाइन हम से अलग हो चुकी है और हम बढ़ चुके हैं जासी वाली लाइन की तरफ कि अपने इस पार्ट वन की जर्नी को ना हम यहीं बीना जंक्षन से करेंगे जो कि हमारी स्ट्रेन का अगला हॉल्ट होने वाला है करता हूं आज की जर्नी आप सभी को पसंद आए होगी पार्ट तु में आप क्या देखना चाते हैं आप मुझे नीचे कॉमेंट करके मिना पेंट्रिकार के स्टाफ वगर है मेनेजर वगर आये थो उनों वेसे पूछा तो मैंने आगा देखे सरी सब क्या आप खाना भी ना दे रहें तो ख्यार उन सब बातों को मैंने ऑन-camera रिकॉर्ड ने किया लेकिन मैं आप सभी बता देता हूं इंडिया नेलवे में अगर आ आप से आएंगे हाथ पर जोड़ते हुए चलिए तो मिलते हैं जल्दी इसी के पार्ट टू के साथ तब तक आप सभी लोग ख्याल रखिए जय हिंद आप सभी को